हेलो दोस्तों कैसे आप लोग दोस्तों आप लोग थनल देखके समझ ही गए होंगे कि आज हम किस टोपिक पर बात करेंगे दोस्तों वीडियो को शुरू करने से फ़ले आप सबसे बुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीड परविन नाम की लड़की जो मौलना जर्जिस पर बलतकार करने का आरुफ लगाया और वो ठाने में केस दर्ज कराया दरासर ये पूरा मामला किया है चलिए जर्जिस अन्फारी के मुझे ही सुनते है ये वीडियो कुछ दिन पहले की है तो चलिए वीडियो देखे वीडि इतनी जल्दी इंटरनेट का समाना है और मैं शुक्र गुजार हूँ बनारस की जमाद का मैं शुक्र गुजार हूँ वहां के लोगों का यकीन कीजिए एक शक्स से हमारी इतावा में राज नीतिक लड़ाई कहलो स्यासी लड़ाई कहलो ये दस साल से चली आ रही है बत रुश्मती से वह भी मौलवी है। नाम लेने की जरुवत नहीं हैं आप लोग समझ गया हों गए और उसने अपना वह चोला बदलता रहता है, मवहू में भी आया था, उसको दियोबंदी लूब बलाते हैं तो बहूं दियोबंदी है उसको पैसा चाहिए एंजियो के नाम पर कि मैंने इतने गैर मुस्लिमों को मुसल्मान किया मेरा इतना बड़ा एंजियो चल रहा है इतना बड़ा मदरसा जब के सब जूट है सब फराड है चूँके मैं पूरे मगर्बी यूपी कामीर हूँ मैं उसको तस्दीग लिक कर न सबसे हो दीटा है और कोई थलाश करने आता है मेरा मामला तो यह कह देता है कोश नहीं तो बहुत से मामलाहत में उसने हमें फसाना चाहा लेकिं जब कोई डाल नहीं गली तो उसने बनारस की एक लिकी को जो दिमाग से पागल है छहाइब मुत और फजर की नमास पड़कर वो निकलती है और इटावा का वो मौलवी चार लोगों के साथ चार फोर वीलर यानि चार पहिये वाली गाली लेकर गोल गड़ा पे खड़ा हो जाता है और उस लड़की को फॉन करके बुलाता है वो लड़की सुबा फजर की नमाज के टाइम पर गोल गड़ा पहुंचती ह जलाली पुरे की रहने वाली है और उस लड़की को टाटा सोमो में अपनी फॉर वीलर गाली पर बिढ़ा कर इटावा लाता है और चार दिन उन चार लोगों ने उसको अपने पास रखा करहल मैनपुरी और इटावा उसको बहुत सी जगे घुमाया और उसको पढ़ाया ल लेकी आई जब जैद पुरा थाने में लेकी आई तो वो चार दिन में बहुत को सीख चुकी थी और चार दिन में सीखने के बाद उसने जैद पुरा थाने में हमारे खिलाफ फायार दर्च की कि मौलाना जर्जीस मेरे घर आए उन्निस ग्यारा दो हजार पंदरा को और उन तो उसके माबाप से पूचा कि तुम मुलाना जर्जीस को जानते हो और उने कहा कि हा जल्सा करने आते है। मैं जाता हूँ मशूर आजमी है। कहा नय source नुख कर नहीं हमारे घर तो नहीं आए। अभी भी देखिए चार चे दिन से गाइब थी और मैंने इसलिए एफ आई यार नहीं की कि वो तो उसकी आदत है चली जाने की हम मौलाना जर्जी इसको बेकुसूर मनते हैं वो हमारे घर कभी नहीं आए ये बाकाइदा चार शीट पर पुलिस ने लिखा है लेकिन लड़की का जब 164 का बयान हुआ कलम बंद बयान जिसको बोलते है उसमें वोस लड़की ने 15 दिन के बाद दूसरा बयान दिया उसमें मैं कहा मजिस्टेर के सामने कि मौलाना जर्जीस कभी मेरे घर नहीं आए मुझे बनारस में जब जलसा करने आते थे तो मुझे होटलों में मुल का बार तो नहीं होती दो साल से जबर्दस्ती हो रही तुम्हारे साथ तो कहा नहीं वो कह रहा है हम शादी कर लेंगे और अब शादी रही कर रहे हैं तो बस इस बयान को लिखकर उसने जैद पुरा ठाने को अलर्ट कर दिया कि आप जो है तफ्थीश करिए कौन सी होटल अब लड़की से पूछा जा रहा है कि कौन सी होटल थी किस होटल में तुम गई हो दो साल से तुम होटल जा रही हो तो लड़की का बयान है जो चार शीट पर लिखा हुआ है कि मैं होटल जानती नहीं हूँ पहचानती नहीं हूँ और अगर मुझे होटल तक ले जाया गय तो मैं होटल पहुच भी नहीं पाऊंगी इस परमसीन जो हमारी चार्शीट पर लिखा हुआ है और आगे भी लिखा है नो इंटरनल एंड एक्षनल ना उस लड़की के अंदर कुछ हुआ ना बहार या निवो शादी से पहले जैसे थी वैसी है उस लड़की के साथ कुछ न तमाम आधार पर लेकिन मुझे से मेरा वकील बोला इतना जबरदस ग्राउंड लड़की एफ आयार में कुछ बोल रही है और 164 में ये बोल रही है होटल का पता नहीं मेडिकल में अरे तुम्हें तो खड़े खड़े बेल मिल जाएगी आ जाओ तुम कौन है अरे कैसे काम तो ट्राइल में काम आएंगे जब मुकदमा चलेगा पहले तो लड़की का बियानी सब कुछ है पहले इदर आओ और जैसे ही मैंने स्रेंडर किया अपने आपको वो मेरे खिलाव उतने वकील खड़े हो गए और पूरा विश्व हिंदू परशाद बजरंग डल ये सब आसा राम अंदर जा सकता है तो मौलवी क्यों नहीं जा सकता है यह वो हंगामा ना दुनिया भर की बाते शुरू हुई और मैंने अपने पैरों पे खुद को लहाड़ी मार ली और सरेंडर होकर मैं अंदर हुग अब अंदर हुआ तो फिर हाला ऐसे बदल गए कि दो तिन पांच दिन में जवानत हो जानी थी लेगन फिर एलेक्शन आ गए एलेक्शन के बाद हाइ कोड जब गए तो हाइ कोड में दुश्मन ने हमारे हमारा वकील खला घर दिया उस वकील ने कोर का यह तो बाल ठाग़ोरे कि खलाब हो ले एड़ए कि खलाब हो ले इनकी उपर ब़ह मकदमे चल रहे हैं वहाइ कोड ने भी मेरा करिमनल रिकार्ड मगा लिया कि इनका करिमनल रिकार्ड मगा пой Papa उसके बाद देखेंगे करिमनल रिकार्ड कोई हो मेरे पास सारे थानों से निलरिपोर्ड आई ह mahdollött का तो बो मुकदमा उसने वे में बेल पर छूटा उता आजकल शराबी को शराबी के तो वो F.I.R करा देता है, जुआरी को जुआरी के तो वो F.I.R करा देता है, तो ये कोई मुकदमा नहीं है, कोई अपराद नहीं है, तो जजज ने कहा की भाई, क्या भाई, लड़की बालिक है, कह रही है, कभी घर कभी कह रही है, घर मेडिकल में कुछ है नहीं, लहाजा उसने फौरंग बेल ले दी मुझे, अब जब बेल मिली मुझे, तो अब मेरा दुश्मन फिर चोकन नहुआ, अब तो बेल मिल गई, अब तो जर्जीस भी मेरे खिलाफ कुछ ना कुछ करेगा, तो उसने फौरंग कानपूर में जाकर, मेरे खिला कि जल्दी से उसकी दफ उसने बताया मैंने समझ गया पुराना मुकदमा है मैंने का यार मैं तो बेल पर छूटा हुआ हूँ बोले अब यहां से आपको ट्रांसफर किया जाएगा तो अब मुझे वहां ले जाया गया बनारस की पुलिस हमको लेके वहां पहुंची लेकि वह मैं बस खड़े खड़े मैं छूट गया उसने कहा कि आप का आप का आप तारीख पर क्यों नहीं आए मैंने का मैंडम मैं जेल में था मैं कैसे आता चार महीने तो आपके वकील को आप एपलिकेशन लगाना चाहिए मेरा वकील बोला मुझे भी नहीं मालूम था ही जेल में मेरा वकील बोला मुझे भी क्या मालूम आपने बताए कि मैं जेल में हूँ है तो कहा कि चलिए कोई बात नहीं आप की बेल तो होगी आप बेल पर चूटे हुए थे ठीक है लेकिन चूटे जेल से चूट रहा हूँ इसलिए जेल में जाना ही पड़ेगा दो घंटे के मेरे भाईयो इस पूरी लड़ाई में ना लड़की लड़की के माबाप नहीं सिर्फ उसी मौलवी का हाथ है जो बहरुपिया है और वो आप लोगों तक भी चंदावंदा करने आएगा मैं पहले बता रहा हूँ कि होशयार रहीएगा मुझे भी आगे लाई लड़ना है क पहले में बहुत बार गया हूँ और कभी डिरा नहीं हो होता रहता है लेकिन 376 केस में जाना बहुत मुरा होता है और मैं अपनी जमाद को भरोसा दिलाता हूँ अपनी जमाद को खास तोर पर इन्शाललह मैं आपके सर को शरम से जुकने नहीं दूंगा कभी इस तरीके का म सकता कि मैं कभी गया हूँ और ना मेडिकल रिपोर्ड में कोई साबित कर सकता है कि मेरा काम किसी होडल में इंट्री नहीं कभी कि उस लड़की की शकल तक नहीं देखी है इन्शाललह सच सच होता है और एक दिन ये सूरच की तरह चमकेगा कुछ आया बदलिया आती है और स महले का ये मेटर है लेकिन हमने एक दो मौलाना का वहां से फोन आया मेरे पास बेटा मैं तुम्हारे साथ हूँ लेकिन अभी चलाली पुरा थोड़ा छोड़ दो क्योंकि यही का मामला है लोग ये कहेंगे कि मौलाना जर्जीस को इतनी जल्दी क्या है उसी महले में घुस धे तो येगर वह और दोसी है तो मैरे चैनल को सब्सक्राब करें विडियो को लाइक, शेर और कमेंटर रूपर तो मिलते हैं आगले वीडियो में जाए हिंट